नमस्कार। कुछ लोग ऐसे होते हैं, पता है आपको, अधिकतर बीमार रहते हैं और चिड़चिड़े रहते हैं। आप जब देखोगे तब उनको मतलब बीमारी देखोगे। और ऐसे लोग पता है आपको कम समय तक जिंदा रहते हैं। कुछ ऐसी उनमें कुछ आदतें होती है जिसके कारण वो या तो बीमार रहेंगे या फिर जल्दी इस दुनिया से चले जाएंगे। तो ऐसे लोग कौन होते हैं जो अधिकतर बीमार रहते हैं, अधिकतर चिड़चिड़ेपन का शिकार रहते हैं, अधिकतर अपने ही ख्यालों में खोए रहते हैं, वो लोग कौन होते हैं और आखिर वो कम समय तक जिंदा क्यों रहते हैं? कुछ ऐसे लोग होते हैं और आपने भी उनको देखा होगा। वो लोग कौन से होते हैं? ऐसे होते हैं, देखिए, जो व्यक्ति, जो इंसान बहुत क्रोध करता है, बहुत एंगर करता है, बहुत गुस्सा करता है। ध्यान रखना, जो व्यक्ति बात बात पर गुस्सा करता है ना, वो बहुत ज्यादा बीमार पड़ता है। अब आप कहोगे सर गुस्से का और बीमार का क्या ताल्लुक है? गुस्सा, एंगर, जब इंसान को गुस्सा आता है ना तो गुस्से से क्या होता है? वो अंदर से जलता है, वो अंदर से सुलगता है, उसके अंदर से मांसपेशी है, उसके अंदर से पेट और उसके अंदर से जो नर्व्स होती है ना, वो सिकुड़ती है। गुस्से से उसका माइंड काम नहीं करता है, उसका शरीर अंदर से जलने लगता है। और तब फिर ऐसे क्या होता है, फिर इंसान अगर कभी कभार गुस्सा हो तो कोई बात नहीं, लेकिन इंसान एक दो दिन छोड़कर हर छोटी छोटी बात पर गुस्सा करता हो, नॉर्मल बात पर अपना मुंह फुला के रखता हो, वो इंसान बहुत बीमार रहता है। और जब उसका गुस्सा अगर कंट्रोल में नहीं होता है ना, तो वो हो सकता है कि बहुत कम समय तक ही जिंदा रहे। आपका एंगर और आपकी बॉडी दोनों का बहुत ही बड़ा रिलेशन है, ध्यान रखना। आप कहोगे कहीं नहीं है, गुस्सा क्या है, मैं तो दूसरों पे गुस्सा कर रहा हूं, फर्क पड़ेगा तो उससे पड़ेगा, मेरे को क्या पड़ेगा? नो नेवर। गुस्सा ध्यान रखना, आप सोचते हो मैं दूसरे पे गुस्सा कर रहा हूं, आप करते दूसरे पे गुस्सा हो, लेकिन सबसे ज्यादा गुस्सा आपको नुकसान पहुंचाता है। आप क्या सोच रहे हो, मैं आप क्या, आप बॉस हो या आप घर में हो, फैमिली, आप क्या देख रहे हो, मैं दूसरों पे गुस्सा करता हूं यार, मैं अपने आप पे थोड़ी करता हूं। ना, नेवर। दूसरों पे गुस्सा करना यानी आप अपने ऊपर गुस्सा कर रहे हो, और अपने ऊपर गुस्सा कर रहे हो तो आप अपने बॉडी को वीक कर रहे हो, आप अपने दिमाग को वीक कर रहे हो, आप अपनी हेल्थ को वीक कर रहे हो, तो फिर डेफिनेटली आपको तो बीमार होना ही है, डेफिनेटली आपको तो कम समय तक जिंदा रहना ही है। तो जो व्यक्ति बार बार छोटी छोटी बात पर गुस्सा करता है और एक दो दिन छोड़कर रेगुलर गुस्सा करता है, वो ध्यान रखना वो अधिकतर बीमार रहता है, उसका माइंड सही नहीं रहता है, उसका दिल सही नहीं रहता, उससे मन में हमेशा गुस्सा भरा रहता है। इसलिए ध्यान रखना, जो व्यक्ति गुस्सैल व्यक्ति होता है ना, वो बहुत अधिकतर बीमार रहता है और वो बहुत कम समय तक जिंदा रहता है। सेकंड, चिंता। जो इंसान, जो व्यक्ति, आपको पता ही है कि चिंता तो चिता के समान होती है। जो व्यक्ति अगर चिंता करता है, ठीक है, आप कभी कभार चिंता कर ले तो कोई, लेकिन रेगुलर अपनी लाइफ के लिए चिंता करना, अपनी फैमिली के लिए चिंता करना, अपने बिजनेस के लिए चिंता करना, अगर आप रेगुलर चिंतित रहोगे ना तो डेफिनेटली आपकी मृत्यु बहुत जल्दी हो जाएगी। चिंता करने वाला इंसान है ना, अंदर से जलता है, मन ही मन दुखी होता है, मन ही मन रोता है। चिंता करने वाला व्यक्ति कभी आंखों से आंसू नहीं बहाता है, वो दिल के आंसू रोता है, दिल के आंसू अंदर रोता है। वो किसी को बाहर अपनी पीड़ा नहीं कहता है, वो किसी को नहीं बताता कि उसके दिल में क्या है। वो अपने आप को कचोटता रहता है, वो अपने आप को अंदर से मारता रहता है। और एक दिन ऐसा आता है कि धीरे धीरे वो बीमार होता जाता है और वो खत्म हो जाता है। इसलिए ऐसे ही नहीं कहा है कि चिंता चिता के समान होती है। आप चिंता ना करें, बिजनेस करना हो या फैमिली हो या अपने परिवार के लिए चिंता नहीं, चिंतन करें। चिंता और चिंतन में बहुत अंतर होता है। चिंता तो टेंशन लेना कि क्या होगा, चिंतन उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन खोजना, उसे चिंतन कहते हैं। और चिंता बस बार बार चिंता करना, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं खोजना। इसलिए जो व्यक्ति बार बार चिंता करता है, बार बार डिप्रेशन में रहता है, उस वो हमेशा बीमार रहता है और वो बहुत जल्दी इस दुनिया से चला जाता है। थर्ड, स्वार्थी व्यक्ति और लालची व्यक्ति भी अधिकतर बीमार रहते हैं और वो भी ज्यादा समय तक जीवित नहीं रहते हैं, क्योंकि ये व्यक्ति अपने आप को नुकसान पहुंचाते हैं, अपनी बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं, अपने हार्ट को नुकसान पहुंचाते हैं। स्वार्थी व्यक्ति, लालची व्यक्ति। स्वार्थी व्यक्ति क्या होता है? उसके पास सब कुछ है, लेकिन वो सामने वाले को देखे, अरे यार उसके ये है यार, अरे यार उसके वो गाड़ी है यार, उसके वो बंगला है यार, उसके पास प्रॉपर्टी है। वो दूसरों का देख देख कर अपने आप को दुखी करता है।
अपने आप को रोता रहता है कि यार मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है, यार मेरे पास क्यों नहीं है। बस वो स्वार्थी व्यक्ति है, लालची व्यक्ति ये सोच सोच कर रोता रहता है और अपनी बॉडी को, अपनी शरीर को, अपने दिमाग को और अपने दिल को नुकसान पहुंचाता रहता है। और जब वो ऐसा करेगा तो डेफिनेटली ऐसे व्यक्ति बीमार रहते हैं और उनको जल्दी इस दुनिया से जाना पड़ता है। तो ये तीन तरह के व्यक्ति अधिकतर देखना आप बीमार रहते हैं या फिर जल्दी इस दुनिया से जाएंगे। क्यों? क्योंकि अपने आप को, अपने बॉडी को ये खत्म करते रहते हैं। इन तीन बातों को सोच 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 करके अपने शरीर को जलाते रहते हैं, अपने शरीर को खत्म करते रहते हैं। क्रोध करने वाला व्यक्ति, चिंता करने वाला व्यक्ति और स्वार्थी और लालची व्यक्ति, जिस व्यक्ति में तीनों गुण है ना, समझ लेना कि वो व्यक्ति अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर सकता। वो बस अपने शरीर को जलाता रहता है, दुखी होता रहता है और मन ही मन रोता रहता है और वो बहुत जल्दी इस दुनिया से चला जाता है और वो बहुत ज्यादा बीमार रहता है। तो ये तीन आदतें आप कभी मत रखना, वरना आप भी अपने आप के शरीर को ऐसे ही जलाओगे। क्रोध कभी मत करना, चिंता कभी मत करना और स्वार्थी और लालची कभी मत होना।